पूरा देश एक आग में जलता रहा है अंदोलन की आग में और निश्यती किसी लोकतांत्रिक देश के लिए अंशन आंदोलन ये उसके भाग होते हैं लेकिन मैं देखता हूं कि आजादी से लेकर आमने आजादी का आंदोलन भी लड़ा उसके पूर्वे भी कई हमारे भक्ती आंदोलन चले लेकिन जो अब क्या आ करते हैं पहले आंदोलन कारियों का नारा था वंदे मात्रम अब आंदोलन कारियों का नारा है धंदे मात्रम कहीं कहीं स्वार्थ जुड़ा हुआ है पहले आंदोलन कारी कहते थे अंग्रेजों भारत छोड़ो अब आंदोलन कारी कहते हैं आओ अपना देश तोड़ो पहल कवियों की रन भेरी में कवियों की इस रन भेरी में आज हमारे बीच में इस देश की वो युवा शक्ति है एक वो युवा शक्ति जो आंदोलन में कूदी हुई है दूसरी वो जो श्रजन में लगी हुई है अपने लेखनी के माध्यम से इस देश को एक दिशा देने में जावत व्यंग विधा के मूल कवी हैं लेकिन सभी विधाओं में पूरी चिंतक परक कविताएं देश को देने का माद्दा रखते हैं मैं किशोर पारिक किशोर जैपूर से आपके बीच में विशाल गुपता और जो निश्चिती मुक्तुचंद के माध्यम से अपनी भावनाओं के अभीव्यक्ति देते हैं धनराज दादीच नागोर से जो की राजस्तानी के बहुत मीठे गीतकार कवी हैं और कई फिल्मों में आपने अपनी लेखनी के चमतकार से पूरे देश के कवीता पसंद लोगों का रिदय जीता है आप सब का पुने हार्दिक स्वागत और अभिन्दन करता हुआ हमारे युवा कवी भाई विपूल जी से मैं अनुरोद करूँगा कि आए और अपने मन की बात करें सरवर्तम फर्ष्ट इंडिया राजिस्थान के सभी दर्शकों का मैं बहुत-बहुत स्वागत और अभिन्दन करता हूं एक मुक्तक से अपनी बात की शुरॉत करता हूं जिस प्रकार जन आंजुलन के नाम पर देश की अर्थ्वश्था को देश को नुक्षान पहुंचा कर देना जतन यह हो कि जीवन को सवया चंद कर देना वतन के शत्रुओं के शश्त्रको तुम अंद कर देना भले वाजिब हो कितनी मांग पर में मानता सब से भले वाजिव हो कितनी मांग पर मैं मानता सब से बड़ा अपराद है अपना ही भारत बंद कर देना और ये गांदी का देश है और गांदी जी का जो उसूल है वो हमें याद रखने बहुत आवश्यक है उसके उपर में चार पंक्तिया आपको पूरे राष्ट को फर्ष्ट इंडिया राजिस्थान के मादियम से पुर्ष्ट करता हूं कि सही के और गलत के बीच में हलकी सी दूरी है नहीं समझे तो फिर नुकसान की आशंग का पूरी है यही इनसानियत भी है यही है लाब का सोदा अगर हो सत्य मन में तो अहिंसा भी जरूरी है अगर हो सत्य मन में तो अहिंसा भी जरूरी है और देश इसमें बहुत बड़ी विकट परिष्टतियों से गुजर रहा है सभी वर्गों ने अपने अपने महापूरुष तैय कर लिये हैं पर हम उससे आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं इस प्रकार हमने महापूरुषों का दायरा भी कम कर दिया है एक मुक्तक मैं इस पर समर्पित सभी देश्वास्य को कुस्तुद करता हूं अगर इस पर अमल हो जाए तो फर्स्ट इंडिया राज्थान के इस कवियों की रण भेहरी कारकर्म का उदिश्य सफल हो जाएगा बढ़ लेना बहुत कठिन अपने जीवन के कोशिला लेख में गड़ लेना बहुत कठिन अपने होने की हद से आगे बढ़ लेना अपने अपने महापुरुष के जंडों में बटने वालों समय मिले तो एक बार उनका जीवन भी पढ़ लेना समय मिले तो एक बारून का जीवन भी पड़ लेना बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया विपुल जे निश्यदूप से आपने अपने तीन मुक्तकों के माधियम से बहुत सटीक धंक से सारे अंदोलन को आपने एक तरह से परिभाशित कर दिया है मुझे मेरी पंक्तिया याद आती है थारे बंद करेंगे भारत यारों फिर खोलेगा कौन मैंने प्रश्न किया कईयों से बैठ गए सब होकर मौन कुछ ने दिया समर्तन उनको कुछ ने वोट बैंक देखा कुछ ने जुमले खूब उचाले और कुछ ने टुकुड़ा फेका ऐसे वैसे चुपे हुए हैं राजनीती के सारे डौन सारे बंद करेंगे भारत सारे बंद करेंगे भारत यारों फिर खोलेगा कौन तो ये एक ज्वलंद प्रशन है मैं धनराज दादीच की और इस देश के बहुत होनहार युवा गीतकार कवी हमारे बीच में नागोर से नमस्कार आप सभी का स्वागत कवियों की रन भेरी प्रोग्राम में और एक मुक्तक और गजल से मेरी बात सुरुवात करना चाहूँगा कि आओ करें ये वादा हम आपस में ना लडएं सब की मदद को हात हमेशा रहें खडएं काबिल बने ये कामियाबियां चलेंगी साथ आरक्षणों की हमको जरूरत ही ना पड़े और एक गजल के माद्यम से अपनी बात रखना चाहूँगा कि सब के हाथों में रंगे खून से खंजर क्यों है कि सब के हाथों में रंगे खून से खंजर क्यों है कोई बतला ये सहमे से कबूतर क्यों है कि कोई बतला ये सहमे से कबूतर क्यों है और शेर देखिए आज भाई से भाई रुसवा इस कदर क्यों है और एक और शेर की कि लगई मुलक को अब ऐसी ये नजर क्यों है कि नामन है न सुकू है न चैन है अब तो नामन है न सुकू है न चैन है अब तो लगई मुलक को अब ऐसी ये नजर क्यों है कि क्या उमीरों से गुना एक भी नहीं होता फिर ये इलजाम सभी मुफलिसों के सर क्यों है कोई बतलाए ये सहमे से कबूतर क्यों है कोई बतलाए ये सहमे से कबूतर क्यूं है बहुत खूब धनराजी मुक्तक और गजल दोनों में शानार आपने अभी व्यक्ति दी शांती के लिए अमन के लिए हम चाहते हैं कि एक आंदोलन ऐसा हो जो पूरे देश को वुचाईयों तक ले जाए ने कि तोड़ने का काम करें आएए इस दोर में इस स्थान पर मैं हमारे बित्र हमारे युवा का भी विशाल गुपता जी क्या अपने विचार रखते हैं इस विशाय को लेकर गुपता जी सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार विशाल गुपता अभी जो हालात हुए उन्होंने मुझे बहुत कुछ सोचने पे मजबूर कर दिया देश की ऐसी स्थिति के बारे में कभी किसी ने नहीं सोचा था कुछ पंक्तियां मेरे हिर्दय से निकल कर आई शब्दों के रूप में और ये कटाक्षे व्यंग है हमारे आज की परिस्तिति पे हमारे देश की परिस्तिति पे कि देश की लुटिया डूब रखी है इसको और डुबाओ जी पाल रखे हैं पिस्सू हमने जम के खून पिलाओ जी बे अकलों की फौज है देखो हाथ में पत्थर लाठी है चहूं और हैं जंडे डंडे मिलकर के लहराओ जी और उगरवाद का फूल खिला है राजनिती की डाली पे खाद डाल के आरक्षण की बगिया को महकाओ जी इमान धरम और भाई चारे खोद के हमने गाड़ दिये बची हुई जो मानवता है उसको भी दफनाओ जी पाल रखे हैं पिस्सू हमने जम के खून पिलाओ जी और कार बसे बाजार घरों दे कार बसे बाजार घरों दे चुन-चुन करके फूक दिये और जो जरासा देश बचा है बेखौफ उसे जलाओ जी परिस्तिती है हमारी कि सत्ता पे जो बैठे हैं मकार मदारी जैसे हैं केल रहे हैं खेल जमऊर जम के खेल दिखा ओजी और पाक चीन क्या खाक करेंगे पाक चीन क्या खाक करेंगे हम तो खुद ही काफी हैं पड़े लिखे और अनपड सारे देश राग फैला जी देश की लुटिया डूब रखी है इसको और डुबाओ जी पाल रखें हैं पिस्तू हमने जम के खुन पिलाओ जी यह एक व्यंजना में विशाल बहुत एक खुबसूरत ढंक से अपने बात बात की है और मुझे जब व्यंग की बात याद आती है तो एक छोटा सा ताजा व्यंग आज ही मैंने वाटसप पर मैं पड़ा है मैं रख रहा हूं हमारे दर्शकों के लिए कि क्या रखा है अमेरिका और जापान में क्या रखा है अमेरिका और जापान में अरे कुछ दिन तो गुजारिये इंदुस्तान में आप चाहें तो मोदी जी की और भी इशारा हो सकता है क्या रखा है अमेरिका और ज जुलूस है बंद कराते बंदे हैं उपर से ये आरक्षन के फंदे हैं और इन आरक्षनों के बीच प्राइए इस जोडने का काम हमारे जो अग्रज कभी कर रहे हैं उनमें आधरनी जगदीश मोन रावजी का नाम भी बहुत अभी हाली के दिनों में जन आंदोलन को लेकर स्वागत और अभिनंदन अभी भाई विशाल जी कह रहे थे कि देश में आग लगाने की सिती है वस्तुत है आज के जन आंदोलन न तो जन से जुड़े हुए हैं और नहीं उन्हें आंदोलन कहा जा सकता है जिस तरह हमारी राजनीती देश को बांट रही है उसी पर मैंने गीत लिखने की कोशिश किये स्वागत कि चलो देश को आग लगाएं यंग रचना है कि चलो देश में आग लगाएं अपनी राजनीती चमकाएं चलो देश में आग लगाएं अपनी राजनीती चमकाएं भोली है भारत की जनता भोली है भारत की जनता जात धर्म की विशम जटिजलता बस चिंगारी एक दिखा दो फिर जलने का दौर न थमता हम भी उसका लाव उठाएं हम भी उसका लाव उठाएं चलो देश को आग लगाएं पंक लगा दें कलुशित मन को पंक लगा दें कलुशित मन को खुली छूट दें वहशी पन को बस नफरत के दावा नल से खाक बना दें इस गुल्शन को अफवाओं की हवा चलाएं चलो मिलकर देश जलाएं और राजनीती पर सीधे सीधे मैं व्यंजना परसुच करता हूं कि बोटों के भिकमंगे नेता खुद खरवाते दंगे नेता दल कोई हो इस हमाम में एक साथ सब दंगे नेता अपनी अपनी छव चमकाएं चलो देश में आख लगाएं और देखें लोग तंत्र की क्या लोग तंत्र क्या भीड तंत्र है गुणडागरदी मूल मंत्र है जिसको भी बहुमत मिल जाए मनमानी को वह सटंत्र है और सारे हतकंडे अपनाएं चलो देश में आग लगाएं सारे अत्कंडे अपनाएं चलो देश में आग लगाएं और देखें जंडे लेकर हम किस तरह क्या ब्यवार करते हैं कि लाल हरे या नीले जंडे लाल हरे या नीले जंडे तलवारें बंदूकें डंडे सारे आवारा मुस्टंडे खुलकर नंगा नाच नचाएं चलो देश में आग लगाएं और कैसी दुर्दशा हुई कि देश में हमारे छोटे-छोटे बच्चों की बस को और यहां तक एंबुलेंस को भी नहीं छोड़ा गया उस पर मैं एक बंद प्रसुत कर रहा हूं कि जला दिये जाते हैं वहनों पर पत्थर फेंके जाते हैं कि बच्चों की बस मोटर का रहें एंबुलेंस में पत्थर मारें एंबुलेंस में पत्थर मारें जो मिल जाए उसको लूटें कहां पें सत्वहीन सरकारें कहां पें सत्वहीन सरकारें मन चाहीं मागें मनवाएं मन चाही मागें मनवाएं चलो देश में आग लगाएं अपनी राजनीति चंप्रावत तो निशित रूप से हमारा ये जो चिंतन है विचार है एक धरातल पे है लेकिन इस जगे हम एक ब्रैक लेंगे और ब्रैक के बाद फिर मिलेंगे कभियों की इस रन भेरी में हर ब्रेक के बाद फिर से एक बार आप सभी का हार्दिक स्फागत और अभिनांदन कवियों की इस रहन भेरी में और हमारे सभी कविगन गीतों के माध्यम से गजलों के माध्यम से sound के माध्यम से अपने दिल का दर्द गुवार जन अंदोलन के प्रतिय निकाल रहे हैं मैं रावत साब से अनरोद करूँगा कि रावत साब कुछ इस पर और आपकी और सागत एक वार पुने सभी दर्शकों का बहुत-बहुत स्वागत और अभिनंदन देश की दशा निश्चित रूप से सियासत पर निर त्यागरे करते थे और वो अड़ जाते थे अपनी बात पर लेकिन किसी को दुख नहीं देते थे कस्ट नहीं देते थे लेकिन आज क्या दशा है एक छंद के माध्यम से दशा क्या दूर दशा है साब वही दूर दशा के तोड़ फोड आग जनी हिंसा और लूट पाट तो सकुनी हैं यहां कोई नहीं धर्मराज भाईयों को भाई से लड़ा गई सियासत जाते और मजहम में बांट दिया सारा देश नफरत की आग ही लगा गई सियासत हमको तो सारे दल गिद्धों के जैसे लगे नौच नौच देश सारा खा गई सियासत यह दशा हो गई है और एक और चंद के माध्यम से मैं उसको रेखांकित करना चाहूंगा कि देवी देवताओं के साथ भी ऐसी दुरदशा इस आंदोलन में हो गई है हम आए दिन इन आंदोलनों के माध्यम से एक दूसरे की आस्थाओं पर चोट करते हैं यह सबसे अधिक द शिकायत है जनता को न दुखी करो ब्रस्ट राजनेताओं को बोट मत कीजिए रहलिया निकालिये बोलिये गजै भीम लेक किंत मेरी आस्था पे चोट मत कीजिए रहलिया निकालिये खूद नारे भी लगाईए किन्त मेरी आस्था पे चोट मत कीजिए पूर बज तुम्हारे भी पूजते रहे हैं जिन्हें उनके तो साथ ऐसा खोट मत कीजिए भीड जो जुड़ी है आज कल नहीं देगी साथ ज्वाला मुखियों पे बिस्फोट मत कीजिए ज्वाला मुखियों प अपने बुज़र्गों के नाम यदि याद कर ले तो कहिन के उनके नाम के आगे राम कईयों के नाम आगे मिल जाएगा तो अपने परमपराओं का अपने उसका ध्यान रखें और मैं अब रुख लेता हूँ भाई धनराज दादीच कि और कि दनराज एक बार फिर से एक गज हवा दिशने हो गए क्या हवा दिशने हो गए क्या बड़े खोफ में ये शहर है बड़े खोफ में ये शहर है और शेर देखिए कि जलाता है क्यूं आशियाने वहीं पास तेरा भी घर है और एक और शेर कि कोई सांस ले भी तो कैसे कोई सांस ले भी तो कैसे हवाओं में तीखा जहर है और एक और शेर कि मनाऊं भला जशन कैसे मनाऊं भला जशन कैसे वतन का तो चलनी जिगर है और गजल का आखरी शेर कि गुलों में नहीं है रवानी गुलों में नहीं है रवानी बगीचों पे कैसा कहर है बहुत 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 शुक्रिया अच्छाषास कि इलाही ये कैसा असर है नहीसे लहु से वतन तर बतर है। बहुत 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 बश्चक्रिया। और धन्राज जी निश्चित रूफ से आपने इशारों में गजल के माध्यां से जिदर इशारा किया। मुझे दोपंक्तियां फिर किसी शायर की याद आती है। और मैं विशाल जी की और मैं चलना चाओंगा उन दो पक्तियों को पढ़ते हुए कि आज के दोर में कहां कोई इंसान नजर आता है कोई हिंदू तो कोई दलित तो कोई मुसल्मान नजर आता है और निश्चित रूप से हम इतने बढ़ गए हैं कि खंड खंड पूरा भारत म कि आप निकाली है इस विशेय पर फिर से सबीक नवशकार और कवियों की रंभेरी में मैं एक रंभेरी बजाना चाहता हूं आज के उन युवाओं के लिए कि हम तुम अपने अंतस से आंख मिला के पूछ सके तो ज्वार सा उठता रह रहके मैं वो सवाल लाया हूँ और नसे तुम्हारी फड़क उठे मुठी बाजू सबतन जाए और खूमे लावा भर जाए मैं वो उबाल लाया कि बात दुश्मन की होती जब नारे लहराने लगते हैं कि बाद दुश्मन की होती जब नारे लहराने लगते हैं कर देंगे माटी माटी ये जैजैकारे लगते हैं और कितना सच्चा कितना जूटा आज हिसाब सभी लेंगे कितना है गहरा देश प्रेम मैं वो सवाल लाया सोहार्द की उसर भूमी पे हम धर्म दिवारे रचते हैं गिर जाए कोई ठोकर से उठाने से बचते हैं पहले स्वार्थ देखते अपना फिर उपकार कढ़ोंग करें करमे चोरी घर में चोरी मैं क्यों सवाल लाया हूँ और हातों में किसी के इतना है जो चाहकर नहीं समाता है कोई बेचारा मुझ को अपने पेट में ढख सो जाता है देश को अपने मन को अपने गली महले साफ रखें अमन रहे दरदर पे अपने मैं सोच जमाल लाया हूँ बहुत बढ़िया विशाल जी बहुत बढ़िया और निश्यत रूप से हमारी ये युवा पीडी का जो चिंतन है मैं समझता हूँ कि हमारे नेता लोग भी और ये जो अंदोलनकारी नेता है विशेश रूप से यदि वो सुन रहे हो तो थोड़ा चिंतन करें और इसके बीच में एक जो साइकलोजी है रावत साप वो मुझे नजर आती है और मैं माई को भाई लखारा जी की ओड़ ले जाओं दो पंक्तियों से मैं बुमिका में कहना चाहता हूँ कि कुछ क्रोध में भारत बंद कराने आगे बड़े हैं कुछ प्रतिरोध में भारत खुला रखने पर अड़े हैं और वो मंद मंद मुस्कुरा रहे हैं जो भारत तोड़ने को खड़े हैं हमें होशियार रहना होगा साजिश की बहुत गहरी जड़े और इन साजिश की गहरी जड़ों को मुझना और हमें बटना नहीं होगा भाई लखारा जी गुप्त जी न कहा है काãy हम कौन थे क्या हुए और क्या होंगे अभी हम मिलकर विचारे आज आज ये समस्याएं अभी तो हम ये समस्या विचारने के लिए बैटे हैं और किशोड जी पारिक ने बहुत बढ़िया भूमी का इस गीत के लिए बना दी है तो मैं वो गीत आप सब के सामने प्रस्तुत करता हूं कि जो आच है अगर कोई मिट्टी का घड़ा हो तो अगर सही आच हो तो पकता है और ज्यादा आच हो तो गल जाएगा तूर जाएगा खराब हो जाएगा उसी भाब हुने को लिए जो देश देश को जिस आच की जूद है तो आच अब बढ़ गई है इस अधर पर खेलती मुसकान गलती जा रही है मंद कर दो आच अपनी देह जलती जा रही है क्यों किसी से रूठता है हाथ अव सर छूटता है बिल्लियों का सुक हमेशा एक बंदर लूटता है कि आज आदी के लिए मिलकर हम लड़ते थे सोचिये विचारिये की दूर कैसे हो लिये कल तक आंगन के छोरते सटाय हुए दिवारे उगाने वाले कौन है भी चोलिये लालच में आपने जो बंद किया भारत को तोड़िये वो तले उन सांकलन को खोलिये और एक दूजे के लिए बहाते आये खून हम एक दूजे का बहाया खून कब बोलिये दुश्मनों की चाल हमको आज छलती जा रही है मंद कर दो आच अपनी देह गलती जा रही है कि बीजदानव बो रहा है और मानव रो रहा है कोक सोनी मांग सूखी भाई ये क्या हो रहा है कि सदियों की नींद जगा मस तक पर लगा गुलामी का काला दाग धोया देशे रात भर भगत के तेज पर गांधी के गूरेज पर आजादी की सेज पर सोया देशे रात भर प्यार बेशुमार वार वार बढ़े अपनों में इनी मीटे सपनों में खोया देशे रात भर स्वार्त की जौलाओं में जला जो बेटा देश का तो लाश गोद में लिटाये रोया देशे रात भर प्रेम के इस बाग में अब पीर पलती जा रही है मंद कर दो आच अपनी देह गलती जा रही है इस अधर पर खेलती मुसकान गलती जा रही है मंद कर दो आच अपनी देह जलती जा रही है गोस्टी को कवियों की इस रन भेरी को हम यहीं विराम देते हैं फिर मिलेंगे अगले सब्ता नए विशय के साथ धन्यवाद नमस्कार